हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी लोग एस फॉर विज्ञान के इस चैनल पे। और आज हम लोग class twelfth physics chapter number six alternating current का एक न्यूमेरिकल लेके आ चुके हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान ये न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, वीडियो को देरी ना करते हुए। My name Rahul Sharma और मैं आप सभी का अगेन एक बार स्वागत करता हूँ एस फॉर विज्ञान के इस चैनल पे, ठीक है। तो आइए जल्दी से इस न्यूमेरिकल को स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से करना है इस न्यूमेरिकल को, ठीक है। सबसे इजी तरीके से देखेंगे, ठीक है। आइए चलिए, क्या बोला गया क्वेश्चन में, the magnetic flux through a coil perpendicular to the plane, यानी कि एक मैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो कनेक्ट हो रहा है एक कॉइल से perpendicular. वो जो हमारे पास एक कॉइल है बिल्कुल उसके perpendicular, इस प्लेन के, इस पूरे प्लेन के perpendicular ही वो क्या हो रहा है, कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, find current induce at two second, यानी कि हमें इंड्यूस करंट को टू सेकेंड, यानी टू सेकेंड पर हमें इंड्यूस करंट को फाइंड करना है। और हमारे पास जो गिवन चीज़ें हैं, क्या रेजिस्टेंस कॉइल का फाइव ओम है और जो हमारा फ्लक्स है, फ्लक्स है वो five T cube plus four T plus two T minus five ये दिया गया है। तो ये कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, आइए समझते हैं। देखिए हम जानते हैं कि जो हमारा इंड्यूस्ड ई एम एफ होता है वो होता है D phi by D T, ये तो आप जानते हैं क्या होता है, D phi by D T होता है। क्लियर, इंड्यूस्ड ई एम एफ क्या होता है, D phi by D T होता है, ठीक है। अब सबसे पहले हम इंड्यूस्ड ई एम एफ निकालेंगे, फिर जब हमारा इंड्यूस्ड ई एम एफ आ जाएगा तो वहाँ से हम इंड्यूस्ड करंट को निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से डी बाई डी टी मैं एज इट इज़ लिख दूंगा, फाइव की वैल्यू ये मेरे पास गिवन है, इसको मैं यहाँ पे लिख दूंगा। तो फाइव टी का cube plus four T square plus two T minus five, इस तरीके से गिवन है फाइव की वैल्यू, ओके। अब E M F equal to D by D T, यानी इस सब, इन जितने भी इक्वेशन दी गई है मेरे को, इन सब का मेरे को कर देना है डिफरेंशिएशन। तो अगर मैं डिफरेंशिएशन करूंगा तो ये जैसे कि यहाँ पे फाइव टी क्यूब लिखा हुआ है, ठीक है, तो डिफरेंशिएशन किस तरीके से होगा ध्यान से देखिए। ये जो यहाँ पे टी का पावर है, जो टी की पावर थ्री है, ये पावर आ जाएगी आगे इंटू में, तो थ्री इंटू फाइव हो जाएगा और टी, और पावर में से वन जो है वो माइनस हो जाएगा, तो थ्री माइनस वन हो जाएगा, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन टी का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे। क्लियर, इस तरीके से। तो यहाँ हो जाएगा हमारे पास फिफ्टीन टी स्क्वायर। इसी तरीके से यहाँ पे ये टू पावर आगे आ जाएगी, तो ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, ओके, और टी यानी टी की पावर टू है और टू में से वन माइनस हो जाएगा, तो वन माइनस आ जाएगा तो सिर्फ हमारे पास टी बचेगा, ओके, प्लस अब यहाँ पे टू टी है, अब या इसकी पावर वन है तो ये वन क्या आ जाएगा हमारे पास, आगे आ जाएगा, तो टू वन ज़ा टू हो जाएगा हमारे पास, और टी अब यहाँ पे यहाँ से वन माइनस हो जाएगा, तो टी वन माइनस वन करेंगे तो मेरे पास टी ज़ीरो आ जाएगा, और किसी की भी अगर पावर ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन, ठीक है। तो इसकी वैल्यू अगर वन है तो यहाँ पे सिंपली टू आ जाएगा, और फाइव के साथ टी नहीं है तो हम इसको छोड़ देंगे, ओके।
इसका डिफरेंशिएशन नहीं होगा। क्लियर? आगे अब ईएमएफ मेरे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिए, क्या आ गया मेरे पास, फिफ्टीन टी का square plus eight T plus two, ये मेरे पास आ गया। ओके, अब ईएमएफ हमें किस पे देखना है, सॉरी हमें क्या देखना है, find current induce at two second. Okay, किस पे, एट टू सेकेंड। तो यहाँ पे लिख देंगे एट टू सेकेंड। हमें किस पे देखना है, टू सेकेंड पे देखना है। तो टू सेकेंड पे देखते हैं किस तरीके से। यहाँ पे जो भी टाइम जो है एट टू सेकेंड टाइम, यानी कि ये जो भी टी की वैल्यू यहाँ पे हमें टू पुट कर देना है। तो ईएमएफ जो आ जाएगा क्या आ जाएगा, फाइव, टी की जगह हमें टू पुट करना है, टू सेकेंड पे बोला गया है, तो टू का स्क्वायर प्लस एट और ये two as it is T की जगह पे और प्लस ये टू एज इट इज आ जाएगा। क्लियर? अब ईएमएफ क्या आ जाएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा टू की पावर टू क्या हो जाती है, फोर हो जाता है, तो फिफ्टीन फोर जा क्या होता है, sixty. Okay, plus eight to जा सिक्सटीन और प्लस में यहाँ पे टू आ जाएगा। अब यहाँ से इंड्यूस्ड ईएमएफ मेरे पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा सेवेंटी और यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी और one seventy, seventy eight, okay, sixty one seventy, sorry यहाँ पे सिक्सटीन आएगा, एक सेकेंड, सिक्सटीन, हाँ, तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा सिक्सटी और ये सिक्सटीन कितना हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स और टू हो जाएगा सेवेंटी एट मेरे पास, ठीक है। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना आ गया मेरे पास, सेवेंटी एट। क्लियर मेरी बात, ठीक है। अब मेरे पास इंड्यूस्ड ईएमएफ तो आ गया, अब मेरे को यहाँ से निकाल देना है क्या, इंड्यूस्ड करंट। हमें बोला गया है कि करंट, इंड्यूस्ड करंट हमें फाइंड करना है, तो induced current, induced current, आइए इंड्यूस्ड करंट कैसे फाइंड करेंगे, तो I equal to E M F upon में आर, ये तो आप जानते हैं फॉर्मूला, ठीक है, थर्ड चैप्टर। तो I equal to यहाँ पे, अ, इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू 78 है, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने 78 अपॉन में यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें दी गई है 5 ओम, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 5। ओके, अब 5 से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा यहाँ पे 15, ओके, पॉइंट और यहाँ पे आ जाएगा 6, तो ये 15.6 वोल्ट, ठीक है, ये आ जाएगा आपका आंसर। इस तरीके से आपको इस न्यूमेरिकल को करना था। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए tata bye bye, see you, let's meet on the next lecture, bye bye guys, take care.